तू ही सागे, तू ही सागे है तू ही किनारा ढूंडता है तो किसका सहारा आजे बात करवी छे बाल को ना सर्दार पठेल ने सर्दार पठेल नू घर बारडोली मां छे देशना कोई खोणे थी बेचार दिवस्तनी लोराश मले एले सर्दार साहेब स्वराज आश्रम बारडोली ना घरे पूची जाए लोपुरुष सर्दार अहीं आविवी सामो करे त्यारे सावज सहज कहोने बारड सहज उत्तमचंद शा एतले बारडोली ना स्वराज आश्रम ना सर्दार सहेब में निमिला चोकिधार ए उत्तमचंद काकानी वानर सेनानो हवालो लईले सर्दार सहेब नानी अने तेनी टनक टोड़ी सर्दार सहेब नी आगल पाचर नानी तो सर्दार नो पड़ेओ बोल जीले ने तेमनी नाना मनानी जरूर यातनी आगोत री काल जी राखे नानी ये सर्दार सहेब ना खोड़ा मा बेसी पिता नी हूफ मेलवी छे गमे ते वो काम होई पन वानर से ना सिद्धी सरदार पटलना रूम मा देशना नेताओ सरदार साथे गोश्टी करता होई के हवे नी लड़क नी नीती घरता होई पन वानर से ना त्या पोँचे एले सरदार बढ़ा काम पढ़ता मुखी नानी नी आंगली पकड़ी ने चालता थाए उत्तम चन शा एले सरदार पटलनो पढ़चायो ने नानी एटले एनी दिकरी निरंजना मुकुल कलार थी वल्लब्भाय पटल राष्टना दिग्गत नेता छे अने अंग्रेट सल्तनेत ने तेनो डर रहे छे एवी तो मिजा सव ने खबर छे और खुच सरदार आवा थी अग्राथ अने नी वानर से न तो साव अजान येले मिजा नेता हो अने लोकों ने सतत अचम्बो थाए के वल्लब्भाय हाम बालको साथे किम दोड़ी जई शक्ये छे पतेल सरदार एटले केवाया कि तेने जेवा साथे तेवा थाई जवानी आगत थी सरदार नेता पछी पन उम्दा मानव पहला छे स्वराज आश्रम मा सरदार साहिबना वडपण मा बव अगत्यने मीटिंग मढी आती देश भरमाती नेतागन पधारल अने सरवे कामना भार साथे अंगत गुप्तगो मा व्यस्त हता कोंग्रेस नी ओल इंडिया वर्किंग कमिटिनी ए मिटिंग आती खादी धारी नेताओ ने कारिय करो खब्य थेला लटकावी ने गंबीर वदने हाजर अता वोट नेक्स्ट नो एजंडा हातो स्वराद आश्रम मा आवेल पाचल ना खंड मा थी वानर से ना चा पाणी जेवी व्यवस्ता करवा मा लागी तेहवे मुद्ध थाई आश्रम ना मेदान मा उच्छल कूदे मस्त हती पस यहां कोईत नेक्सूजी वने बद्धा बाल को टोड़े वड़ी नानी नियतागिरी मा उपणया ज्या बेठक चालती हती क्या शांती थी शिस्त बद्री ते सर्दार साहिब नी आसपास गुठवाए गया सर्दार नी नजर पड़ी के तरत नानी ये पूछिव बोलो मारी वानर सेना शूप धारी चे नानी ये साद नजीक जयने कान मा नानो साथ दिदो और वानर सेना नू मिशन कयूँ सर्दार ने खोड़ामा रहला कागली आओ ने पुठाओ मुख्या नीचे और उठ्या उपच्छित साओ तो सर्दार साहिब नी सहजता थी अच्चम बित्थाया उबाततान सर्दार खेता गया तमें साओ चर्चा करो त्याओ आओ शूँ उमारी वानर सेना नो काम पतावी दो आगल टानक टोड़ी उठ्थाती कुदती जा यने पाचल नानी नी आंगरी पकड़ी ने सर्दार साहिब चालता जाए आश्रम ना पतांगर मां शेतूर ना जाड़ पासे लावी ने सर्दार साहिब ने उभारा किसे उखेवा लगया अमारे शेतूर खावाँचे सर्दार साहिब अमने शेतू उतर या पोना आपने जे सदंतर नाचीज लागेते विवार सर्दार ने मन लेश मात्र नानकली ना हती करणा मांगडी तेमनी वानर सेना द्वारा थैल स्वतंतर भारत ना लोखंडी पुरूश अने प्रजाना चहिता सर्दार ने अटली बाल सहचता थी जे मने शेतूर उतर का भाळया तेवो तो मोमा आंगला नाखी गया अने मोम पर हाथ राखी ने जोह है शेतूर मिडवी ने राजी ना रेड थैला वानर सैनी को तरफ संतोष नी नजर ना की सर्दार पटेल फरी आश्रम खंड तरफ पग उपड़े क्या वड़ी नानी ए तेमनी मदद मागी आश्रम ना मद्यस्त दरवाजा पर अगाउ सर्दार सायबे चड़ा बेली पिणा फूल आपती वेलनी केटलिक डाणकियों सुकी पड़ी हती आज जुकेली डाणियों उपर चड़ावगी हती नानी ने सर्दारे तेडी ने उचकिली दी औने नानी ने जक्यों ले तुझ डाणियों पाची उपर गुठवी दे पिणा फूल थी स्वराजनी शोबा वदी जशे तीवी श्रद्धा थी सर्दार असाओ नानकडा काम मा सयोगी बनी रहा लोखन्डी पुरुष एक कुम्डी कन्या मा पण भारत माता नाज दर्शन करे चे तो नानी श्रीकन्या लोख पुरुष मा पोतानो पिता अनुभवेच सर्दार पटेल वर्ज्रती कठोर हता आने पुष्पती कुम्ड हता सर्दार साहिबनी मानवीय प्रतिभाज वैश्विक उच्चाइती अतकेरी हती आवा लोह पुरुष्णी प्रतिमा ए आपडो संतोश आदर छे परन्तु तेमने दिव्य प्रतिभाज नियत ये बक्षेलो एक सहच आदर छे तू ही सागे है तू ही किनारा डूंडता है तो किसका सहारा डूंडता है तो किसका सहारा